यहाँ पर हमारे सामने एक घुटने का X-ray है। इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम घुटने का X-ray देखते हैं या फिर कैसे हम इसमें कोई प्रॉब्लम ढूंढते हैं। तो उससे पहले हम इसकी एनाटॉमी को जान लेते हैं कि हमारे घुटने की एनाटॉमी क्या होती है। देखिए, X-ray को समझने से पहले हमें अपने पैर की हड्डियों के बारे में जानना होगा, क्योंकि बिना इन्हें जाने हम X-ray को नहीं समझ पाएंगे। तो इसके लिए हमें अपनी तीन हड्डियों के बारे में जानना होगा। हमारे पैर में एक हड्डी पाई जाती है जिसका नाम है फीमर। तो ये हमारे घुटने से ऊपर पाई जाती है, यानी कि हमारे जांघ की हड्डी होती है और ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। और हमारे घुटने के नीचे दो हड्डी पाई जाती है, एक होती है टिबिया और एक होती है फिबुला। देखिए, टिबिया जो होती है वो बड़ी हड्डी होती है, जबकि फिबुला छोटी हड्डी होती है। तो इसे हम थोड़ा जूम करके समझ लेते हैं। यहाँ पर ये बड़ी हड्डी फीमर है, ये टिबिया और ये छोटी हड्डी फिबुला है और इनके बीच में एक बोन नुमा स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे कि हम पटेला कहते हैं। तो ये सभी हड्डी आपस में आर्टिकुलेट रहती है। जब आप अपने घुटने को टच करते हैं तो वहाँ पर आपको एक प्लेट महसूस होती है जिसे कि हम पटेला कहते हैं। यह पटेला ही हमारे घुटने के मूवमेंट में हेल्प करता है। और देखिए, जब भी हम घुटने का X-ray करते हैं तो उसमें हमें दो व्यू लेने होते हैं, यानी कि इसे दो तरीकों से करना होता है। एक होता है एपी व्यू यानी कि एंटीरियर पोस्टीरियर व्यू, और एक होता है लेटरल व्यू। तो ऐसा क्यों करते हैं ये भी हम समझ लेते हैं। तो इसे समझने के लिए यहाँ पे हमने एक डायग्राम लिया हुआ है। इसमें देखिए आप, एक शेर ने अपने बच्चे को मुंह में लिया हुआ है। तो यहाँ पर दो व्यू हैं, एक है यहाँ पर एपी व्यू और एक है यहाँ पर लेटरल व्यू। एपी का मतलब होता है सामने से। यदि हम यहाँ पर सामने से देखते हैं तो हमें इमेज कुछ इस तरह की दिखाई देती है। आ, शेर के मुंह में बच्चे का सिर भी दिखाई दे रहा है। यदि हम इसे साइड से देखेंगे तो यहाँ पर हमें बच्चे का सिर दिखाई नहीं दे रहा है। हमें ऐसा लग रहा है कि शेर ने बच्चे का सिर खा लिया है। तो कभी-कभी देखने के व्यू से भी डायग्नोसिस चेंज हो जाता है, इसलिए हमें नी के X-ray में एपी एंड लेटरल दोनों ही X-ray कराने होते हैं। देखिए, जब भी हम एपी व्यू वाला X-ray कराएंगे तो हमारी जो फिबुला बोन होगी वो बाहर की तरफ होगी और टिबिया बोन जो होगी वो अंदर की तरफ होगी और पटेला बोन जो होगी वो सामने की तरफ होगी। और जब हम लेटरल X-ray कराएंगे तो हमारी पटेला बोन कुछ इस तरह से हमें दिखाई देगी और फिबुला बोन हमारी बाहर की तरफ होगी। तो सबसे पहले हमारे सामने ये नॉर्मल X-ray की पिक्चर है। इस X-ray में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और ये इसका एपी व्यू है, यानी कि एंटीरियर पोस्टीरियर व्यू है। हम इसे सामने से देख रहे हैं। ये इसकी राइट साइड है और ये इसकी लेफ्ट साइड है। तो यहाँ पर जो ऊपर है ये है इसकी फीमर बोन, यानी कि ये हमारी बड़ी हड्डी है फीमर बोन। नीचे है ये टिबिया बोन, टिबिया, और साइड में है ये फिबुला बोन। तो इस तरह से इसमें ये अरेंजमेंट रहता है। और इनके बीच में ये जो हड्डियाँ होती हैं इनके बीच में कुछ स्पेस पाया जाता है, यानी कि कुछ खाली स्थान पाया जाता है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। और ये इस X-ray का लेटरल व्यू है, यानी कि हम इसे अब साइड से देख रहे हैं तो हमें साइड से कुछ इस तरह का दिखाई देता है। ये फीमर बोन है, ये टिबिया बोन है और ये फिबुला बोन है और ये यहाँ पर पटेला बोन है। तो आपस में ये कुछ इस तरह से जुड़ी रहती है। देखिए, जो हमारे joints होते हैं उनके बीच में कार्टिलेज पाई जाती है जिसे कि हम हाइलाइन कार्टिलेज कहते हैं, और इसके बीच में कुछ पानी सा भरा रहता है जिसे कि हम साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। तो इस पानी का काम क्या होता है, ये हमारे joints को आपस में टकराने से या फिर रगड़ने से बचाता है। तो कभी-कभी जो पानी होता है या फिर जो ये कार्टिलेज होती है ये ख़त्म या फिर कम हो जाती है, जिससे हमें प्रॉब्लम हो जाती है और हमारे जो घुटने के joints होते हैं वो आपस में टकराते हैं। आप यहाँ पर साइड में देख सकते हैं जो X-ray है उसमें जो joints है उनके बीच में बिल्कुल नॉर्मल स्पेस है, यानी कि यहाँ पर जो कार्टिलेज है वो पूरी तरह से बनी हुई है, यानी कि ये पूरी तरह से एक नॉर्मल X-ray है, इन्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो कभी-कभी जब हम X-ray में देखते हैं तो हमें कुछ इस तरह की पिक्चर देखने को मिलती है। इसमें जो बीच का स्पेस है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है यानी कि लॉस ऑफ जॉइंट स्पेस, और इस प्रॉब्लम को हम कहते हैं osteoarthritis. और देखिए जो बीच का स्पेस होता है वो एकदम से ख़त्म नहीं होता है, ये धीरे धीरे एक पर्टिकुलर एज में ख़त्म होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसे हमने कुछ ग्रेडिंग दी हुई है, उसके बारे में भी हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चार इमेज ली हुई हैं, जो कि है ग्रेड वन की, grade two, grade three and grade four. Grade one में आप देख पा रहे हैं जो बीच का गैप है वो हल्का सा कम हुआ है, यानी कि यहाँ से osteoarthritis की शुरुआत होती है। ग्रेड टू में जो स्पेस है या गैप है वो हल्का सा ज़्यादा कम हो चुका है। ग्रेड थ्री में वो बिल्कुल पास आ चुका है। ग्रेड फोर में जो बीच का गैप है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। और देखिए जब किसी को osteoarthritis हो जाता है और आप उसका X-ray देखते हैं तो आपको स्पेस कम हो जाने के साथ में साइड में कुछ ओस्टियोफाइट्स भी देखने को मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर जो हड्डियाँ होती है उसमें से कुछ पॉइंट्स निकल जाते हैं, जिसे कि हम ओस्टियोफाइट्स कहते हैं। ऐसा क्यों होता है कि जब हमारी दोनों हड्डी आपस में टकराती है तो उससे यहाँ पर प्रेशर जनरेट होता है, जिससे यहाँ पर हल्के हल्के पॉइंट्स निकल जाते हैं। तो इन पॉइंट्स को हम ओस्टियोफाइट्स कहते हैं। तो इस तरह से आप घुटने के X-ray को पढ़ सकते हैं या फिर उसकी रिपोर्ट को समझ सकते हैं। साथ में हम यह भी जान लेते हैं कि हमें knee replacement सर्जरी की ज़रूरत कब पड़ती है, जिसे कि हम आम भाषा में घुटना चेंज कराना बोलते हैं। देखिए ग्रेड वन एंड ग्रेड टू को कुछ एक्सरसाइज के द्वारा और अच्छी डाइट से हम ठीक कर सकते हैं। ग्रेड थ्री को भी हम कुछ हद तक ठीक कर सकते हैं, लेकिन ग्रेड फोर की कंडीशन में हमें knee replacement ही कराना पड़ता है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में जो हमारा बीच का गैप होता है वो पूरी तरह से खत्म हो चुका होता है। कि knee replacement सर्जरी के दौरान घुटने में मेटल का इम्प्लांट लगा दिया जाता है और ये सर्जरी कैसे की जाती है इस पर भी हम जल्द ही वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you very much.